प्राप्लिम है हमारे पास प्रापर और इंप्रापर शबसेट और से नहीं है question है just write down the proper and improper subset of given set given set है x y and z अब सबसे पहले हम देखते हैं इसके proper subsets लिखेंगे यहां पे proper subsets और दुसी तरह हम लिखेंगेWill right set पे हम लिख लेंगे improper improper subsets improper subsets अब proper subsets क्या होते है वो elements यानि तमाम वो sets जिनके अंदर number of elements तो वो ही होंगे यानि तमाम set A के अंदर मुझूद होंगे लेकि number of elements less होंगे given set A से यानि जैसे मैं सबसे पहला अगर मैं लिखूँ तो वो होज़ेगा A1 जो के है खाली set ठीक है दूसरा मेरे पास proper subsets होज़ेगा A2 जिसके अंदर मैं एक element ले लूँगा X अब देखें ये इसका proper subsets क्यों है क्योंके set A के अंदर element 3 है जबके set A2 के अंदर just एक element है तो set A2 जो है उसका फिर subset हुआ proper subsets हुआ A3 के अंदर अगर आप देखें तो आप Y को ले लें A4 आप Z को ले ले ठीक है अब इनी element को इस्तमार करके बनाएंगे लेकिन proper subsets में हमने ये make sure करना है कि जो number of elements proper subsets में होंगे वो given set से हमेशा काम होंगे उसके बाद आप जो है ये उसका proper subsets है A6 ले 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 तो ये आजाएगा Y और Z A7 ले ले तो ये आजाएगा X और Z अब ये देखें कितने साथ इसके proper subsets बने हैं अब इन साथ के साथ को अगर आप देखें तो इनके number of elements हैं वो given set से कम है इसलिए हम इसको proper subsets कह रहे हैं जबकि improper subsets जस्ट एक ही होगा और वो क्या होगा वो set अपना आप होगा यानि अगर मैं A8 कहा दूँ ये improper subsets है तो वो क्या होजाएगा वो ही element X, Y, Z तो A जो है वो improper subsets होजाएगा या A8 जो है वो improper subsets होजाएगा A का यानि A sub 8 हम कह रहे है वो improper subsets होजाएगा set A का या हम ये भी कह सकते हैं कि set A है वो भी अब improper subsets है set A sub 8 का तो improper subsets just 1 होगा जबकि जो proper subsets होगे 7 होगी तो जो हमने formula study कर रख है कि number of total subsets कितने होगे किसी set के वो 2 raise to power number of elements होता है अब number of elements कितने है 1, 2, or 3 तो अगर 2 raise to power 3 कर लिये जाएगे तो 2 times 2 times 2 तो ये बन जाएगा 2 times 4 और 4 2 times 8 तो ये बन जाएगा 8 इसका मतलब है अगर आप count करें तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 ही total subsets बने है